हेलो दोस्तों, आप लोग भी कुछ हेल्दी और tasty nashta बनाने की सोच रहे हैं तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बस झटपट से घोलिए और बना डालिए बहुत ही tasty और हेल्दी nashta. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ये मैंने एक गाजर ले ली है, जिसको इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही अब हम इसमें डालेंगे एक शिमला मिर्च। तो इसको भी मैंने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा मोटा मोटा ही इसको भी काट लेना है। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक टमाटर, जिसके मैंने सारे बीज निकाल लिए थे और इस तरह से मैंने इसको काट लिया है। और ये मैंने एक आलू ले लिया है, जिसको बारीक वाले कद्दूकस से कस लिया था और इसको अच्छे से धुलने के बाद ही हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। आलू जब इस रेसिपी में जाएगा ना तो ये nashta बहुत ही tasty हो जाएगा। और ये मैंने एक प्याज ले लिया है, जिसको इस तरह से लंबे लंबे पीस में काट लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे एक इंच लंबा अदरक का टुकड़ा, जिसको मैंने छील लिया है और इस तरह से इसको घिस कर डाल देंगे। आप अगर लहसुन खाना पसंद करते हैं तो लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाकर भी इस रेसिपी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जिसको आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये अभी मैंने एक कप इसमें पानी डाल दिया है और दूसरा कप भी हम इसमें डाल रहे हैं। और एक बार अब हम इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब सब्जियों को मिक्स करने के बाद हम डालेंगे इसमें गेहूँ का आटा। ये वही गेहूँ का आटा है जो हम नॉर्मल घरों में रोटी या पराठा बनाते हैं। तो इस तरह से हम इसमें पूरा आटा डाल देंगे। और ये मैंने आधा कप बेसन ले लिया है और इसको भी अब हम डाल देंगे। और अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच सूजी। तो बारीक मोटी जैसी भी आपके पास सूजी हो वो डाल सकते हैं, जिससे हमारा nashta थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा। और ये मैंने आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च ले ली है। थोड़ी सी इसमें अजवाइन डालेंगे। अजवाइन डालने से ये nashta बहुत ही tasty हो जाएगा। और एक चम्मच हम कुटी हुई लाल मिर्च डाल रहे हैं। आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा ही इसमें जीरा डालेंगे। और ये मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर ले लिया है। थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे जिससे इसमें थोड़ा सा कलर आ जाएगा। इसमें हम बहुत थोड़े थोड़े मसालों का इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत थोड़ी सी हींग डाल रहे हैं। तो जब भी आप बेसन की कोई चीज़ बनाएं तो उसमें हींग और अजवाइन ज़रूर से डालिएगा, जिससे nashta tasty तो हो ही जाता है और डाइजेस्ट भी बहुत ही आराम से हो जाता है। साथ ही इसमें मैंने आधा नींबू का रस डाल दिया है और स्वादानुसार इसमें नमक डाल दिया है। बस एक बार इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला या थोड़ा सा चाट मसाला और मिला सकते हैं, जिससे आपका नाश्ता और भी चटपटा हो जाएगा। और अब हम इसको मिक्स करते हुए इसका एक घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए आपको अलग से और पानी मिलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरह से हम इसको रगड़ते हुए मिक्स करेंगे, जिससे इसमें गुठलियाँ भी बिल्कुल नहीं पड़ेंगी। और ये देखिए, इस तरह से मैंने इसका बहुत ही बढ़िया सा घोल बनाकर तैयार कर लिया है। और इसी तरह से हमें इसको रखना है, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। और अब एक तड़का पैन में मैंने एक से डेढ़ चम्मच तेल गर्म कर लिया है। एक चम्मच इसमें काली सरसों के दाने डाल दिए हैं और आधा चम्मच इसमें सफ़ेद तिल डालेंगे। और जैसे ही ये दोनों चीज़ें चटक जाएंगी तो इसमें बारीक कटे हुए मैंने करी पत्ता डाल दिए हैं। और ये तड़का अब हम इस घोल में लगाएंगे, जिससे नाश्ता बहुत ही टेस्टी हो जाएगा। तो इस तरह से जब आप नाश्ता बनाइए तो तड़का उसमें ज़रूर से लगाइएगा, नाश्ते का स्वाद दो गुना हो जाएगा। और पूरे में अच्छे से अब हम मिक्स कर लेते हैं, जिससे तड़के का फ्लेवर पूरे घोल में अच्छे से आ जाए। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर एक मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। आप जो भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हो उसका इस्तेमाल करिएगा। इसको ब्रश से अच्छे से फैला देंगे और गैस की फ्लेम को अभी हम लो रखेंगे और घोल को एक बार फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग एक से डेढ़ चमचा भरकर हम इसमें डाल देंगे। वैसे तो ये अपने आप शेप ले लेता है, लेकिन इसको प्रॉपर शेप देने के लिए इस तरह से हम इसको फैलाएंगे। तो इस तरह से आप इस हेल्दी और tasty नाश्ते को बनाइएगा, जिससे आपको ना आटा गूंदना पड़ेगा और ना ही बेलना पड़ेगा। और बस इसको लगभग दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही ढककर पका लेते हैं। दो मिनट में आप देख सकते हैं ऊपर से ये कितना ड्राई हो चुका है। तो थोड़ा सा इसके ऊपर इस तरह से तेल लगा देंगे और अब हम इसको पलट देते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से पलट जाता है। और इस तरह से इसको गोल्डन होने तक दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे, जब तक कि इस पर अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है, जिससे ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। बच्चे भी इसको बहुत ही पसंद से खाएंगे। और ये बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने बनाया है, क्योंकि इसमें बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है। तो आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बड़े आराम से दे सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा एक नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है।
तो आपको कैसी लगी मेरे इस टेस्टी, हेल्दी और कम मेहनत के नाश्ते की रेसिपी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस रेसिपी को एक बार शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। और आप लोग मेरा ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ये बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ऐसी रोज़ की बेसिक चीज़ों से मैंने इस नाश्ते को बनाया है जो रोज़ के नाश्ते में आप लोग यूज़ करते हैं, लेकिन ये नाश्ता थोड़ा सा डिफरेंट हो गया है। बस इसको हम एक बार फिर से तेल नहीं लगाना है, कढ़ाई में पहले से ही तेल लगा हुआ है, तो बस वैसी ही चिकनी कढ़ाई में हम लगभग दो चम्मच भर के फिर से डाल देंगे और इसको इस तरह से प्रॉपर शेप दे देते हैं। इस तरह से शेप देंगे ना तो ये देखने में थोड़ा सा अच्छा लगने लगता है और कोई देखकर बता ही नहीं सकता है कि आपने इसको बिना बेले ही बनाया है। और बस एक बार इसको फिर से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर पका लेते हैं और दो मिनट होते ही ये देखिए ऊपर से अच्छे से ड्राई हो जाता है। बस हल्का सा ही तेल लगाना है, ज़्यादा तेल लगाने की भी आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। थोड़े से ही तेल में ये बहुत ही अच्छे से सिक जाता है। बस आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्की हल्की आंच पर ही सेकिएगा, जिससे ये अंदर तक सिक जाएगा और बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा। तो चलिए आप लोग भी इस टेस्टी, नई और मज़ेदार रेसिपी को ज़रूर से एंजॉय करिए। इस नाश्ते के साथ आपको किसी भी चटनी या किसी भी सब्जी की भी ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो इसको चाय के साथ खा सकते हैं या ऐसे ही एंजॉय कर सकते हैं। सभी लोगों को बेहद ही पसंद आएगा। और आप लोग देख सकते हैं कि ये देखिए कितना सॉफ्ट नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो आप लोग भी बनाकर एंजॉय करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.